अस्सलामु आलीकों मुरह्मतुल्लाही और बरकातू मुहतराम सामेने किराम आप सबको हमारे यूटूप चैनल में वेलकम करता हूँ दोस्तों हम लोगों ने दूआ नमबर तीन पढ़ लिया ओर आज हम पढ़ेंगे दूआ नमबर 4 ये क्या है नीन से बेदार होकर पढ़ने की दुआ । जब सोकर उड़ते हो फिर जब आप सोकर उड़ते हो या नीन से बेदार होते हो तो कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए ठीक है आज हम पढ़ेंगे तो चलिए दोस्तों सबको शुरू करते हैं आप भी मेरे साथ साथ पढ़िए नीन से बेदार होकर पढ़ने की दुआ नीन से बेदार होकर पढ़ने की दुआ अल्हम्दु लिल्लाहि लदी अह्याना बाद मा अमातना बाद मा अमातना वा इलेहिन नुशूरू नीन से बेदार होकर पढ़ने की दुआ अब भी मेरे साथ पढ़िए दुआ नंबर चार नीन से बेदार होकर पढ़ने की दुआ अल्हम्दु लिल्लाहि लदी अह्याना बाद मा अमातना वा इलेहिन नुशूरू ठीक है दोस्तों आपको क्या करना है दुआ नंबर चार एक दो तीन चार आपको क्या करना है याद करना है ठीक है याद कीजिए और रोजाना जब सोने के लिए जाते हो या निन से बेदार होते हो तो यह सब दूआ आपको पढ़ना चाहिए ठीक है तो याद कीजिए और हमारे अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और आपके फैमिली में से जिसको कुरान करीम नहीं आता है उन तक भी पहुंचा ही है ठीक है ठीक है ठीक है दोस्तों फिर मिलेंगे तब तक लास्सलामु अलीकूँ मुराहमत अल्लाही और अब रहता है